Hello friends, PPT YouTube channel पर आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में मैं लेके आया हूं आर्थिक सर्वेक्षण 2022-23 के एक्सक्लूसिव और बेहतरीन क्वेश्चंस। तो चलिए शुरुआत करते हैं पहले क्वेश्चन के साथ। हरियाणा में पॉलिएस्टर चिप्स का निर्माण कहां पर होगा? ऑप्शन है करनाल, पानीपत, रेवाड़ी या फरीदाबाद। तो दोस्तों इसका राइट आंसर है पानीपत। पानीपत में पॉलिएस्टर चिप्स का निर्माण होगा। पॉलिएस्टर चिप्स को पॉलीमर या प्लास्टिक के आधार या बेस के रूप में जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हरियाणा में कहां से कहां तक नेचर ट्रेल का शुभारंभ किया गया है जिसकी लंबाई 150 किलोमीटर है? ऑप्शन एक कालका से कलेसर, ऑप्शन दो कालका से अंबाला, ऑप्शन तीन धारूहेड़ा से मानेसर, ऑप्शन चार थानेसर से ज्योतिसर। इसका राइट आंसर होगा कालका से कलेसर तक। हरियाणा में कालका से कलेसर तक नेचर ट्रेल का शुभारंभ किया गया है जिसकी लंबाई 150 किलोमीटर होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जीएसटी कलेक्शन में हरियाणा कितने प्रतिशत योगदान के साथ पहले स्थान पर है? ऑप्शन एक छः प्रतिशत, ऑप्शन दो छः पॉइंट चार प्रतिशत, ऑप्शन तीन सात प्रतिशत या ऑप्शन चार सात पॉइंट चार प्रतिशत। तो इसका राइट आंसर होगा छः प्रतिशत। जीएसटी कलेक्शन में हरियाणा छः प्रतिशत योगदान के साथ पहले स्थान पर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा में हेरिटेज सर्किट का संबंध किन स्थानों से है? ऑप्शन एक है रेवाड़ी, नारनौल, महेंद्रगढ़, ऑप्शन दो कुरुक्षेत्र, थानेसर, ज्योतिसर, ऑप्शन तीन कुंडली, मानेसर, पलवल, ऑप्शन चार कालका, पंचकुला, नारायणगढ़। तो इसका राइट आंसर होगा रेवाड़ी, नारनौल और महेंद्रगढ़। हेरिटेज सर्किट का संबंध रेवाड़ी, नारनौल और महेंद्रगढ़ से है। साथ ही आपको याद रखना है जो कृष्णा सर्किट है उसका संबंध कुरुक्षेत्र से है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हरियाणा में कहां पर दूध और दूध के उत्पाद पैक करने हेतु स्वच्छ पॉलीफिल्म का निर्माण किया जाएगा? ऑप्शन एक है आईएमटी खरखोदा, ऑप्शन दो आईएमटी रोहतक, ऑप्शन तीन आईएमटी मानेसर या ऑप्शन चार आईएमटी गुरुग्राम। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा आईएमटी रोहतक में दूध और दूध के उत्पाद पैक करने हेतु स्वच्छ पॉलीफिल्म का निर्माण किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा के किन दो जिलों में बेसहारा एवं प्रवासी बच्चों के लिए पुनर्वास केंद्र स्थापित किए जाएंगे? ऑप्शन एक रोहतक और रेवाड़ी, ऑप्शन दो पानीपत और करनाल, ऑप्शन तीन पानीपत और यमुनानगर, ऑप्शन चार गुरुग्राम और फरीदाबाद। इसका राइट आंसर होगा पानीपत और यमुनानगर में बेसहारा एवं प्रवासी बच्चों के लिए पुनर्वास केंद्र स्थापित किए जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा स्वर्ण जयंती महाग्राम योजना निम्न में से किससे संबंधित है? ऑप्शन एक बिजली कनेक्शन, ऑप्शन दो स्वास्थ्य, ऑप्शन तीन सीवरेज या ऑप्शन चार रोजगार। इसका राइट आंसर होगा सीवरेज। हरियाणा स्वर्ण जयंती महाग्राम योजना सीवरेज से संबंधित है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा के किस जिले में सबसे ज़्यादा खाने हैं? ऑप्शन एक यमुनानगर, ऑप्शन दो रोहतक, ऑप्शन तीन मेवात, ऑप्शन चार रेवाड़ी। तो दोस्तों यमुनानगर में वर्तमान में हरियाणा में सबसे ज़्यादा खाने मौजूद हैं। यमुनानगर में वर्तमान में तीस खान मौजूद हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, हरियाणा में वर्तमान में गोदाम की संख्या कितनी है? ऑप्शन एक एक सौ ग्यारह, ऑप्शन दो एक सौ इक्कीस, ऑप्शन तीन एक सौ तेरह, ऑप्शन चार एक सौ तीस। तो दोस्तों वर्तमान में हरियाणा में कुल गोदाम की संख्या एक सौ तेरह है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस दशक की जनगणना में हरियाणा का लिंगानुपात सर्वाधिक था? ऑप्शन एक है उन्नीस सौ इकहत्तर, ऑप्शन दो है उन्नीस सौ इक्यासी, ऑप्शन तीन है उन्नीस सौ इक्यानवे या ऑप्शन चार है दो हज़ार ग्यारह। तो दोस्तों दो हज़ार ग्यारह की जनगणना में हरियाणा का लिंगानुपात पहली जनगणनाओं के मुकाबले बेहतर था, मगर अभी भी हरियाणा की गणना निम्न लिंगानुपात वाले राज्यों में की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेरा पानी मेरी विरासत योजना के तहत खरीफ 2022 में किन फसलों को शामिल किया गया है? ऑप्शन एक है बाजरा और मक्का, ऑप्शन दो है बाजरा और सरसों, ऑप्शन तीन है पॉपुलर और नीलगिरी, ऑप्शन चार है कपास और मक्का। तो इसका राइट आंसर होगा पॉपुलर और नीलगिरी। नीलगिरी एक पौधे का नाम है जिस पर 12 साल में एक बार फूल खिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा में 2030 तक 30% इलेक्ट्रिक व्हीकल का लक्ष्य किस अभियान के तहत रखा गया है? Option one E V thirty at thirty, option two E V at thirty, option three thirty E V at thirty या option four thirty at thirty E V. तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा E V thirty at thirty, यानी electrical vehicle thirty percent at two thousand and thirty. दो हज़ार तीस तक हरियाणा में तीस प्रतिशत इलेक्ट्रिकल व्हीकल का लक्ष्य रखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा में कहाँ पर ऑक्सीजन प्लांट लगाया गया है? ऑप्शन है गुरुग्राम, पंचकुला, हिसार और रोहतक। तो इसका राइट आंसर होगा हिसार। हिसार में ऑक्सीजन प्लांट लगाया गया है। मैं आपको बता दूं कि यह ऑक्सीजन प्लांट पहले हाइड्रोजन प्लांट था, जिसे बदलकर ऑक्सीजन प्लांट का रूप दिया गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा में पशुधन भारत के कुल पशुधन का कितना प्रतिशत है? पहला ऑप्शन है दो पॉइंट दो प्रतिशत, दूसरा ऑप्शन है तीन पॉइंट नौ प्रतिशत, तीसरा ऑप्शन है एक पॉइंट तीन चार प्रतिशत या चौथा ऑप्शन है दो पॉइंट एक जीरो प्रतिशत। तो दोस्तों इसका राइट आंसर है दो पॉइंट एक जीरो प्रतिशत। मैं आपको बता दूं कि हरियाणा में जनसंख्या का प्रतिशत देश का दो पॉइंट जीरो नौ प्रतिशत है और पशुधन दो पॉइंट एक जीरो प्रतिशत। तो आप इन दोनों को एक साथ याद रख सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा में एकीकृत मधुमक्खी पालन केंद्र कहाँ स्थित है? कुरुक्षेत्र, हिसार, करनाल या महेंद्रगढ़? तो इसका राइट आंसर है कुरुक्षेत्र। कुरुक्षेत्र के रामनगर में एकीकृत मधुमक्खी पालन केंद्र स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा में वर्तमान में कुल कितने ऑक्सीवन है? ऑप्शन एक है बाईस, ऑप्शन दो है चौबीस, ऑप्शन तीन है बत्तीस या ऑप्शन चार है चौंतीस। तो दोस्तों हरियाणा में वर्तमान में कुल चौंतीस ऑक्सीवन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा राज्य का राष्ट्र की जीडीपी में स्थिर कीमतों पर कितने प्रतिशत योगदान है? ऑप्शन एक तीन पॉइंट छः प्रतिशत, ऑप्शन दो तीन पॉइंट नौ प्रतिशत, ऑप्शन तीन दो पॉइंट नौ नौ प्रतिशत या ऑप्शन चार दो पॉइंट तीन प्रतिशत। तो इसका राइट आंसर है तीन पॉइंट नौ प्रतिशत। स्थिर कीमतों पर तीन पॉइंट नौ प्रतिशत है और यदि आपसे पूछा जाए चालू कीमतों पर कितने प्रतिशत योगदान है तो वो है तीन पॉइंट छः प्रतिशत। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हरियाणा में निकासी हेतु कितनी ड्रेनेज का जाल है? ऑप्शन एक पाँच सौ, ऑप्शन दो सात सौ, ऑप्शन तीन आठ सौ या ऑप्शन चार ग्यारह सौ। तो दोस्तों हरियाणा में आठ सौ ड्रेनेज का जाल है जो निकासी हेतु प्रयोग की जाती है। साथ ही आपको याद रखना है कि हरियाणा में निकासी व्यवस्था इतनी अच्छी नहीं है जो कि बाढ़ का हरियाणा में मूल कारण है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हरियाणा में विधवा पेंशन योजना कब शुरू की गई थी? उन्नीस सौ सतासी अठासी, उन्नीस सौ अस्सी इक्यासी, उन्नीस सौ इक्यासी बयासी या उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे। इसका राइट आंसर होगा उन्नीस सौ अस्सी इक्यासी में विधवा पेंशन योजना शुरू की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हरियाणा में नई आटा मिल कहाँ पर स्थापित की जाएगी? ऑप्शन एक रादौर, ऑप्शन दो रामपुरा, ऑप्शन तीन नारनौल, ऑप्शन चार जाटूसाना। इसका राइट आंसर होगा जाटूसाना। जाटूसाना रेवाड़ी में है, तो जाटूसाना रेवाड़ी में हरियाणा में नई आटा मिल स्थापित की जाएगी। साथ ही आपको याद रखना है कि बीज प्लांट कहाँ पर स्थापित किया जाएगा? बीज प्लांट कैथल में, हल्दी प्लांट रादौर, नई तेल मिल रामपुरा रेवाड़ी।
दोस्तों, ये थे आर्थिक सर्वेक्षण 2022-23 से बेहतरीन और एक्सक्लूसिव क्वेश्चंस। ऐसे ही बेहतरीन वीडियोस देखने के लिए like, share and subscribe PPT YouTube channel. Thank you.